हेलो फ्रेंड्स, एक बुरी अपडेट्स है। बिहार जो bpsc है ये गले का फांस बन के रह गया है। bpsc का आठवां संशोधन है। अब बिहार से बाहर राज्य के भी सभी अभ्यर्थी बिहार में शिक्षक बनने के लिए फॉर्म भर सकते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना। अब बिहार के जो डोमिसाइल नीति लागू किया गया था, अब वो अर्हता हटा दी गई है। अब यानी बिहार के बाहर राज्य के भी लोग बिहार शिक्षक बहाली में शामिल हो सकते हैं। आप सोच सकते हैं, पहले तो इन्होंने क्या कहा कि सीटेट 2023 जुलाई वाले भी शामिल होंगे, अपीयर फाइनल बीएड वाले भी शामिल होंगे, और ये आठवां संशोधन होते हुए बिहार कैबिनेट में मुहर लगी है कि bpsc का आठवां संशोधन के तहत बिहार के बाहर वाले राज्य भी अब बिहार शिक्षक अभ्यर्थी में परीक्षा में भाग ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये कहीं ना कहीं पॉलिटिकल चाल है और कुछ नहीं है। अब पढ़ने का इच्छा नहीं होता बिहार में। बिहार में जैसी शिक्षा व्यवस्था है, न पढ़ाने के अब कोई इच्छुक होंगे, न टीचर बनने के इच्छुक होंगे, और ना ही बिहार में पलायन की स्थिति घटने वाली है। बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2023 के स्वीकृति के संबंध में इस नियमावली के संशोधन उपरांत विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्ति हेतु बिहार के स्थायी निवासी होने की अर्हता अनिवार्य नहीं रहेगी। के के पाठक, अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग, आपके सामने प्रस्तुत है शिक्षा विभाग का नोटिस, प्रेस नोट, जिसमें कहा गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बिहार के अस्थायी निवासी होने की अर्हता अनिवार्य नहीं रहेगी। जब आपको ये तमाम चीज़ें निकालना था, सारी तैयारी होकर फॉर्म निकाला जाता है, ये संशोधन पे संशोधन क्या। अब आंदोलन के सिवा शायद कोई दूसरा ऑप्शन नहीं छोड़ा है इन लोगों ने। खैर, एक कहावत याद आती है दादाजी के द्वारा कि अंधेरी नगरी चौपट राजा। और अब बबुआ टीचर बनियन हो, टीचर से बढ़ के सीएम बनियन, सीएम से बढ़कर अब कोई ख्वाब देखन पीएम बनियन।